नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी खास पेशकश में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। जंगे आज़ादी की इस ऐतिहासिक घटना से हर कोई वाकिफ है और हो भी क्यों ना, वो वक्त ही ऐसा था। देश में आज़ादी की जंग चरम पर थी और गोरों से मुकाबला करने के लिए देश के लोग मर मिटने के लिए तैयार थे और उन्हीं के बलिदान से इस साल देश के आज़ादी के 75 साल पूरे कर रहा है। ऐसे में आज़ादी की एक ऐतिहासिक घटना है जो 100 साल पूरे कर रही है। जी हाँ, बात चौरी चौरा घटना की। देश की आज़ादी के लिए 1921 में 19 स्वतंत्रता सेनानियों को फांसी दे दी गई। आज के युवा और बच्चे इस ऐतिहासिक दिन को जान सकें, इसके लिए इस बार गोरखपुर में साल भर विशेष कार्यक्रम भी चलाए जाएंगे। इसी पर यह हमारी खास रिपोर्ट देखिए।
जब आजादी की लड़ाई में गई कई जानें, आजादी का वो दौर जब चरम पर थी जंग, मां भारती की रक्षा में चौरी चौरा में हुआ था संग्राम। चौरी चौरा की वो घटना जो अब भी है याद। इस घटना को हो रहे 100 साल पूरे, शहीदों की कुर्बानी को याद कर रहा Uttar Pradesh. एक साल तक चलेगा चौरी चौरा का शताब्दी समारोह। आजादी का वो दौर जब जंगे आजादी की ऐतिहासिक घटना गोरखपुर से करीब 17 से 18 किलोमीटर दूर एक छोटे से कस्बे चौरी चौरा में हुई। ये वो वक्त था जब महात्मा गांधी की अगुवाई में पूरे देश में असहयोग आंदोलन पूरे शबाब पर था। उसी समय 4 फरवरी 1921 को अंग्रेजों के जुल्म के खिलाफ घटी घटना ने इतिहास को बदल दिया। 4 फरवरी 2021 को इस घटना के 100 साल पूरे हो रहे हैं। इस घटना को यादगार बनाने के लिए योगी सरकार 4 फरवरी 2021 से 4 फरवरी 2022 तक जंगे आजादी के लिए मर मिटने वालों को केंद्र बनाकर कार्यक्रम करने जा रही है और इस खास कार्यक्रम का शुभारंभ प्रधानमंत्री वर्चुअली करेंगे। चौरी चौरा शताब्दी समारोह को लेकर तैयार गोरखपुर, आजादी की कहानी सुनेगी आज की पीढ़ी। मां भारती के सपूतों को किया जाएगा नमन। चौरी चौरा में शताब्दी समारोह मनाने की पूरी तैयारियां कर ली गई हैं और योगी सरकार इस समारोह को मनाने के लिए पूरी तरह से तत्पर है। इस कार्यक्रम के जरिए आज की पीढ़ी को उस वक्त के बारे में बताया जाएगा जब देश आजाद नहीं था और देश में आजादी की लड़ाई के लिए भारत मां के वीर सपूत अपनी जान न्यौछावर कर रहे थे। इसी कड़ी में एक ऐतिहासिक दिन था 4 फरवरी 1921 का, जिसे इस कार्यक्रम के जरिए याद किया जाएगा और जान गंवाने वाले मां भारती के सपूतों को नमन किया जाएगा। इस दौरान 1857 से लेकर देश के आजाद होने तक जिन सपूतों ने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, उनके स्मारकों का सुंदरीकरण होगा, बैंडबाजे के साथ उनको सलामी दी जाएगी। साथ ही योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि जंगे आजादी के उन दीवानों में देश प्रेम के प्रति जो जज्बा, जुनून, जोश था, वही भाव भावी पीढ़ी में भी आए। उनको अपना प्राण न्यौछावर कर देने वालों से प्रेरणा लेना, मौजूदा और भावी पीढ़ी मां भारती पर अपना सब कुछ कुर्बान कर देना, ये तमाम बातें योगी आदित्यनाथ ने कही। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मंशा के अनुसार सशक्त रोल मॉडल माने समर्थ और श्रेष्ठ भारत के निर्माण के लिए ये जरूरी है, इसलिए एक साल तक ये शताब्दी समारोह चलेगा। इस घटना में असहयोग आंदोलन के समर्थन में जुलूस निकाल रहे लोगों पर स्थानीय पुलिस ने बल प्रयोग किया। इससे आंदोलन में शामिल लोग भड़क गए। आंदोलनकारियों का मूड भांपने के लिए आंदोलनकारियों की संख्या पुलिस की तुलना में अधिक थी, तो वहीं इस चीज को भांपते हुए पुलिस के लोगों ने थाने में शरण ली। भीड़ में कुछ लोग वहां पहुंचे और थाने में आग लगा दी। इस पूरे घटनाक्रम में कुल 25 लोगों की मौत हुई। मृतकों में 22 पुलिसकर्मी और 3 आम नागरिक थे। इतिहास में ये घटना चौरी चौरा कांड के नाम से प्रसिद्ध है। चौरी चौरा कांड में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दादा गुरु ब्रह्मलीन महंत दिग्विजयनाथ को भी अंग्रेजों ने आरोपी माना था। इस घटना में 222 लोगों को आरोपी बनाया गया था। बतौर वकील आरोपियों की पैरवी पंडित मदन मोहन मालवीय ने की थी। बावजूद इसके 19 लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई। इस घटना के बाद से फिरंगियों को लग गया था कि अब भारत को अधिक दिनों तक गुलाम बनाकर नहीं रखा जा सकता। Bureau report, news world India.
फिलहाल के लिए इतना ही। ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।